हाई दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल आल इन वन नॉलेज में आज हम आपके लिए लेकी आएं आर्सी हेलिकॉप्टर रिब बेर कैसे करते हैं अब मैं आपको बताता हूँ इसमें प्राबलम क्या क्या आती हैं जिसका आप लोग सब सामना करते हो पहले तो इसकी बैटरी नए एलिकॉप्टर की बहुत जल्दी खराब होती है दूसरा उसके बाद इसका चार्जिंग सिस्टम खराब हो जाता है तो आज ध्यान से आप वीडियो देखिए आप समझ जाएंगे इसमें क्या करना है अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब करें हम आपके लिए बहुत सारे गैजेट्स की अन्बॉक्सिंग और रिपेरिंग और बहुत सी नॉलिज की चीज़ें लेके आते रहते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यह एक RC हेलिकॉप्टर है जिसमें इसकी बैटरी और चार्जिंग मैंने दोनों रिपेर की हैं सबसे पहले तो आप देख लो बैटरी यह एक जब मैंने लिया था इसे तो इसमें 300 mh की बैटरी मिली थी 3.7 वोल्ट की जो कि मात्र 15 दिन या 20 दिन में ही खराब हो गई थी उसके बाद मैंने कई बार Amazon से बैटरी मंगाई लोकल मार्केट में सर्च किया लेकिन कोई भी बैटरी से फिट नहीं हो रही थी कोई साइज में इतनी कम थी कि लोडी नहीं ले रही थी तो कोई इतनी ज़्यादा थी कि हेलिकॉप्र लेके उड़ नहीं पा रहा था आखिरकार थोड़ा प्राइज महेंगा था बैटरी का करी 500 के आसपास था लेकिन यह बैटरी मिली जो कि 600 mh की थी साइज में पुरानी को ढखने वाला आगे का पार्ट होता है बॉक्स वह फिट नहीं होता और अगर आप उसे फिट भी कर दोगे तो लोड जादा हो जाता है और यह नीचे को जुकने लगती है लेकिन अगर आप वह ना लगा हो फिर भी अराम से इसे उड़ता है और पहले से जादा देर उड देखते हैं कि इसका चार्जिंग सिस्टम कि चार्जिंग सिस्टम समझते हैं इसका कैसे सही करना है तो इसमें देखेंगे आप यह जहां से हम प्लग लगाते हैं यही सिस्टम इसका खराब हो जाता है जिस वज़े से यह कोई भी पिन एक्सेप्ट नहीं करता और चार्ज होना बंद हो जाता है आतर तो प्रसक्राइब क्या करते हैं जब इसे हम पूरा कूलते हैं कोलने का कोई बहुत बड़ा मेनजाम नहीं है आप सब लोग कूल सकते हैं इसलिए मैंने पूरा खुलने से वीडियो नई बनाया है झाल अब हम यहां पर देख रहे हैं कि हमें सिर्फ क्या करना है इसमें दो वाइर निकाल लेने हैं एक रेट और एक वाइट जो सिगनल है माइनस और प्लस का तो हमें कहां से यह वाइर निकालना है यह देख लो आप सबसे पहले तो आप यह देखोगे जो यह इसका यह प्लग है बॉडि लगी हुई है इसी मेंसे आप इस तरफ से या उस तरफ से दोनों मैंसे किसी तरफ से तार को आइरन सोल्डर से जोड़ लीजिए जैसा कि मैंने जोड़ रखा है यह आपका माइनस पॉइंट है तो यह टांका आपने जुड़ लिया जादा नजदीक से आपको दिखा देता है लेकिन यह आटो फोकस की वज़े से साथ काम नहीं करेगा अगर आप देख पा रहे हों तो तो इसको यहाँ पे लगाना है जो किनारे से यह पिलेट जुड़ी होई यह उसी किनारे में फिर हम इसके पीछे देखेंगे पीछे तो आप देखेंगे कि यह जो सबसे किनारे का है सबसे किनारे में जो यह टांका है इससे हम लाल वायर जोड़ देंगे जो कि यह प्लस का है जहाँ पे मेरा यह नाखून है बिलकुल यही पे यह मैंने लाल वार जोड़ा हुआ है इससे इससे आप देख सकते हैं हलांकि बहुत यह महीन टांका होता है आपको बहुत होस्यारी से जोड़ना होगा यह यहाँ पे आप जोड़ लीजिए इससे यह बिलकुल किनारे पे उसके बाद यह आपके दो वायर निकल आए अब इससे क्या होगा कि आपकी बैटरी चार्ज करने के लिए पेन की ज़रूरत नहीं है कोई भी आप ऐसा चार्जर लो जो छोटे मॉबाइल चार्ज करने के चार्जर होते हैं बड़े मॉबाइल वाले इस्तमाल मत करना उसके बाद उसको आप यहाँ से कट कर लो जैसे कि मैंने कर रखा है कट कट करके उसको लाइट में लगाके और यहाँ पर प्लस माइनस जोड़ दो और करीब आधे गंटे में पॉन गंटे में चार्ज हो जाएगा लेकिन यहाँ पर एक गलती आप कभी मत करना जैसे कि बहुत से लोक कर देते हैं कि जैसे यह बैटरी है वो इस बैटरी को डिरेक्ट उपर से ही जोड़ देते हैं इस चार्जर से उससे क्या प्रॉब्लम होती है कि आपकी बैटरी डिरेक्ट पाउर रिसीट करने लगती है जिस वज़े से आपकी बैटरी अगर आपको कभी याद ना रहा और आपने 10 या 15 मिनिट से ज़्यादा लगा दिया तो ये तना बैंकर भी स्पोर्ट करती है कि आपका हेलिकॉप्टर के तो तीछड़े उड़ जाएंगे आसपास आप हुए तो आप एमर्जंसी में भरती होंगे और कोई भी घर में समान रखा है वो आग पकड़ लेगा ये मेरे साथ हो चुका है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ मैंने इसकी पहली वाली बैटरी ऐसे डिरेक्ट चार्जिंग में लगाई थी हलाकि मैंने हेलिकॉप्टर में नहीं लगा रखा था बैटरी निकालके अलग मैंने डिरेक्ट जॉइंट करके लटका दिया था उसके बाद जो बिसपोर्ट उसमें हुआ था कि वो तो मैं वहाँ पे दूर बैठा था मैंने रिकवर कर लिया लेकिन करेब दो इंच मोटे प्लास्टिक के आइटम में छेद हो गया था तो आप समझ सकते हैं कि विसपोर्ट कितना तेज रहा होगा तो अगर आप इस प्लेट को प्लेट से जोड़ा इंचायर और निकाल होगी और चार्ज करेंग तो इस डिरेक्ट चार्जिंग नहीं है ये आपके बोलटेज को कवर करके चार्ज कर रहा है जैससे आप पिन से कर रहे थे वह ऐसे ही चार्ज कर रहेगा तो हमेशा आप डिरेक्टर ना लगाए जो तरीका मैंने बताया वैसे ही चार्जिंग में लगाए उसके बाद ये जो दो आपको कट दिख रहे हैं ये कुछ नहीं है जो बैटरी पहले डिरेक्टर जुड़ी थी जो मैंने बैटरी चेंज किये तो बीच में से काटके इस बैटरी को इन वायरों के साथ जोड़ दिया है और इनको solder से sold कर दिया है उसके बाद कुछ नहीं करना है इनको set करके ये सारे part लगा देने है और इसके सारे screwks देने है और charge करके इसे fly करना है अब ये fly कैसा होता है मैं आपको इसको तयार करके दूसरा वीडियो डालूँगा वो आप देखना बहुत अच्छे से fly होगा और अब तक का मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो कुछ समझ में आया हो तो प्लीज लाइक करें और हमारे साथ जुड़े नहीं के लिए धन्यवाद आपका